नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल AdmissionWala पर। और मैं जानता हूं कि आप पढ़ाई में व्यस्त होंगे, मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लेना चाहता। अगर आपने आपके इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो दिए हैं HALL TICEKT पर, ADMIT CARD पर, वो अगर पढ़े समझे तो फिर इस वीडियो को आप यहीं पे स्किप कीजिएगा और आपकी पढ़ाई में लग जाएगा। अगर आपने नहीं पढ़े हैं और आप जानना चाहते हो कि वो क्या है तो फिर आप इस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। थोड़ा सा जल्दी में ले लेंगे, कोई इंट्रो विंट्रो नहीं चलाएंगे, डायरेक्टली वीडियो में हम शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों जानेंगे कि COVID 19 की जो स्पेशल इंस्ट्रक्शंस हमें दे दी है वो क्या है। तो जनरली आप सभी जानते हैं कि ये पूरा एग्जामिनेशन सिस्टम ही इसके इर्द गिर्द है, तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हमें करना ही है। एग्जामिनेशन स्थल पर आपकी एंट्री से लेकर आपके एग्जिट तक सभी, सभी जो स्टूडेंट्स हैं उनको हर समय ये COVID 19 के जो कुछ जो प्रिकॉशनरी मेजर है उसका पालन करना होगा। आपको साथ क्या क्या लेना देख, लेकर जाना है वो देखेंगे तो आपको आपका mask, gloves, personal hand sanitiser, आप वाटर बॉटल एक ट्रांसपेरेंट हो और एक ब्लू और ब्लॉक, ब्लैक भी चलेगा, बॉल पेन लेकर जाइएगा, आपका admit card, original photo ID proof और अगर ज़रूरत पड़ी तो फिर जो नेम चेंज का गैजेट या फिर मैरिज सर्टिफिकेट या फिर एफिडेविट है तो वो साथ लेकर आपको जाना है। आरोग्य सेतु ऐप के बारे में बात करेंगे तो आरोग्य सेतु ऐप आपके मोबाइल में होना ही चाहिए। तो ये एक मैंडेटरी किया है उन्होंने सभी के लिए। तो अगर आपके पास स्मार्टफोन है तो उसमें एप्लीकेशन होना ज़रूरी है। आपको उनको आपके एप्लीकेशन का डैशबोर्ड दिखाना होगा और वहाँ पे वो रिस्क फैक्टर आपका देखेंगे। गेट पर ही ये सब प्रोसेस होगी। अगर आपके पास स्मार्टफोन नहीं है, आप उस इस्तेमाल ही नहीं करते या फिर नहीं, क्योंकि अंदर तो वो बैन है, अंदर आप मोबाइल फ़ोन नहीं ले जा सकते, तो फिर अगर अपने घर में रख कर अगर चले गए तो साथ में आप फिर ये सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आप लेकर जाइएगा। एक छोटा सा फॉर्म है, आप उसे भर दीजिएगा। जो भी अगर सिम्टम्स है तो यहाँ पे आपको उसे आ, अगर है तो यस या फिर नहीं है तो फिर क्रॉस करना है इस प्रकार से। तो आप ये प्रोसेस फॉलो कीजिएगा, ज़्यादा ये मुश्किल भरा फॉर्म नहीं है। ये आपके साथ प्रिंट एक रखिएगा, अगर आप मोबाइल भूल गए ऐन सम ऐन वक्त पर अगर आप उसे आरोग्य सेतु आप अगर दिखा नहीं पाए तो फिर ये फॉर्म आप आगे कर सकते हैं। तो चलिए आगे जाएंगे तो COVID 19 के लक्षण वाले स्टूडेंट्स को एग्जाम स्थल पर प्रवेश नहीं मिलेगा। कोई पर्टिकुलर उन्होंने सिम्टम्स या फिर लक्षण दिए नहीं, लेकिन जनरली इन लक्षणों के जो उन्होंने फॉर्म में दिए इसमें से अगर कोई है सिम्टम्स किसी को कि लक्षण है तो फिर उन स्टूडेंट्स को प्रवेश एग्जामिनेशन स्थल पे, एग्जामिनेशन सेंटर पे नहीं मिलेगा। एग्जाम के एक दिन पहले आपको आपका एंट्री टाइम दिया जाएगा, क्योंकि बहुत सारा प्रोसेस आपको एग्जाम सेंटर के बाहर करना है, परीक्षा मतलब एग्जामिनेशन हॉल के बाहर करना है, सेंटर के अंदर ही, तो उसके लिए आपको ज़्यादा समय लग सकता है। तो आपको एंट्री टाइम आपका पहले मैसेज किया जाएगा। एंट्री पॉइंट पर आपका जब आप गेट के अंदर जाओगे तो जहाँ पे सिक्योरिटी होगी वहीं पे भी आपका तापमान, आपका टेम्परेचर कैप्चर किया जाएगा। अगर वो रेंज में है, सामान्य रेंज में है, उन स्टूडेंट्स को ही जिनका सामान्य रेंज में तापमान आएगा उन स्टूडेंट्स को ही अंदर प्रवेश मिलेगा, बाकी स्टूडेंट्स को नहीं मिलेगा।
सीटिंग अरेंजमेंट की बात करें तो पहले सीटिंग अरेंजमेंट आपको बाहर ही नोटिस बोर्ड पर लगाई जाती थी, एग्जाम सेंटर के बाहर ही लगाई जाती थी। वहाँ जाकर हम देखते थे कि किस लैब में किस क्लास में मेरा नंबर आ गया है, तो वहाँ भीड़ होती थी। वो भीड़ को रोकने के लिए स्पेशल इंस्ट्रक्शन दे दिए गए हैं कि आपको सीटिंग अरेंजमेंट कहीं पे भी दिखाई नहीं देगी, बाहर नोटिस बोर्ड पर नहीं होगी। आप जब एंट्री करोगे तो ज-, जैसे आप एंट्री करोगे आपका पहले वेरिफिकेशन होगा, जब आपका तापमान लिया जाएगा, बाकी का इन्फॉर्मेशन आपकी चेक की जाएगी और उसके साथ साथ आपका Admit Card का बारकोड स्कैन होगा और ओरिजिनल आईडी वेरिफिकेशन होने के बाद आपको आपका एग्जामिनेशन हॉल और लैब का नंबर बता दिया जाएगा। बाकी की इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ मिल जाएगी। दूसरी एक बात है कि रजिस्ट्रेशन डेस्क पर आपका फ़ोटो लिया जाएगा, तो ये प्रोसेस बाहर ही होने वाली है। आपके, आपको जो वहाँ पे खींचे हुए सर्कल होंगे, जो सर्कल ड्रॉ किए होंगे, उसी के अनुसार ही मूवमेंट करनी है और आपको हर समय सीसीटीवी की नज़र आप पर होगी। तो चलिए कुछ एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग इंस्ट्रक्शंस है उसकी तरफ हम मुड़ते हैं। COVID 19 के बारे में जो स्पेशल इंस्ट्रक्शन थे आपने अब देख लिए। तो सभी को पता है कि ये कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जामिनेशन है, तो फिर आपके हॉल टिकट पर जो आईडी और पासवर्ड उन्होंने दे दिया, आप हॉल टिकट पर देख लीजिएगा, उसे डालकर आपको login करना है। स्क्रीन पर आपकी इन्फॉर्मेशन दिखाई देगी। login के बाद उसे सिर्फ आपको एक बार वेरीफाई करना है। तो आपको आपके पास जब आप एग्जामिनेशन हॉल में होंगे या फिर जब आपकी एग्जामिनेशन हॉल में एंट्री होगी, जहाँ पर भी वो ये वेरिफिकेशन होगा, उस समय आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, तो Admit Card आपके पास एक होना चाहिए प्रिंट, और एक रिसेंट फोटोग्राफ आपके पास होना चाहिए। जो आईडी प्रूफ है उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट शामिल है थोड़ा सा जल्दी से देख लेंगे। तो पैन कार्ड चलेगा, पासपोर्ट चलेगा, ड्राइविंग लाइसेंस चलेगा, वोटर्स आईडी चलेगा अगर आप, आपके पास है तो, बैंक पासबुक भी चलेगा, लेकिन उस पर आपका फोटो और बैंक का स्टैंप उस पर होना चाहिए। उसके बाद गैजेटेड ऑफिसर ने उनके लेटर हेड पर या, या फिर जो भी उनका प्रोफार्मा होता है उसमें दिया हुआ आइडेंटिटी प्रूफ भी चलेगा। आपके लोकल जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं आपके, उन्होंने भी उनके ऑफिशियल लेटर हेड पर दिया फोटोग्राफ के साथ तो वो भी चलेगा। या फिर रिसेंटली जो आइडेंटिटी कार्ड आपका होगा आपके जूनियर कॉलेज का तो वो भी चलेगा, या फिर आधार या फिर ई आधार कार्ड फोटोग्राफ के साथ चलेगा। लेकिन दोस्तों किसी भी परिस्थिति में सॉफ्ट कॉपी आप पेश नहीं कर सकते, आपको हार्ड कॉपी आपके साथ होनी चाहिए। और उस आईडी प्रूफ पर रजिस्टर्ड जो आपने नाम दिया है, जो आपने रजिस्टर किया है सीटी सेल पे, जो आपने सीटी के समय फॉर्म भरते समय नाम दिया है, वह और आपके आईडी प्रूफ पर का नाम बिल्कुल मैच होना चाहिए। जिन फीमेल कैंडिडेट्स ने नाम चेंज किया है शादी के बाद, तो उनके पास मैरिज सर्टिफिकेट या फिर गैजेट की कॉपी, नेम चेंज की गैजेट की कॉपी, अगर ये दोनों नहीं है तो फिर एफिडेविट, आप नेम, नेम चेंज का एफिडेविट, ओरिजिनल एफिडेविट आपके साथ रखिए। जैसे कि हमने आ, कहा कि उन्होंने बॉल पेन आपके पास खुद का आ, साथ लेकर जाने के लिए बोला है, ताकि वहाँ पे पेन की लेन देन ना हो।
जिन्होंने फॉर्म भरते समय नाम में गलती की है और अब जब जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे जिन जिनसे टाइपिंग में गलती हो गई थी, तो अब फिर हालांकि उनका ऐसा होगा कि जब गलती हुई तो फिर उनके आईडी प्रूफ और फॉर्म का जो नाम है वो मैच नहीं होता होगा, तो उन स्टूडेंट्स को एप्लीकेशन फॉर्म के साथ साथ उनका एप्लीकेशन फॉर्म भी साथ में लेके जाना आपका। तो जो स्टूडेंट्स है वो याद रखे, आपको आप प्रिंट निकाल कर रखिए आपके एप्लीकेशन फॉर्म में क्या गलत दिया है आपने, उसके साथ साथ ओरिजिनल आईडी प्रूफ उस पर क्या है, और आप अनकंडीशनल अंडरटेकिंग पूरा भरकर उसमें आपको मेंशन करना है क्या गलत कर, कर दिया था और क्या करेक्ट है, और वो करेक्ट जो इन्फॉर्मेशन आप लिखोगे अनकंडीशनल अंडरटेकिंग में वो आपके ओरिजिनल आईडी प्रूफ के साथ मैच होनी चाहिए। तो उसी प्रकार से आपको वो अनकंडीशनल अंडरटेकिंग भरना है। आपके दिए गए जवाब, मतलब जब आप एग्जामिनेशन सॉल्व करोगे तो उसके जो रिस्पॉन्सेस होंगे, जो जवाब होंगे, वो दूसरे स्टूडेंट्स के साथ एनालाइज किए जाएंगे। उसके लिए कोई वो पर्टिकुलर एनालाइजिंग मेथड या फिर प्रोसीजर का इस्तेमाल करेंगे, और इस प्रोसीजर में अगर कोई ऐसा वो रिजल्ट आता है कि जो दिए गए अपने शेयर किए हुए जवाब है वो दिए गए या फिर शेयरिंग के साथ हुए और कोई एक समान पैटर्न है कुछ स्टूडेंट्स का, तो फिर उनका रिजल्ट विथहेल्ड आप रख सकते हैं, उनका रिजल्ट नहीं आ सकता है या फिर उनका कैंडिडेचर भी कैंसिल हो सकता है इस परिस्थिति में। तो दोस्तों Admit Card पर दिए गए समय से कम से कम डेढ़ घंटा पहले एग्जामिनेशन सेंटर पर रिपोर्ट करें। जैसे कि मैंने कहा बाहर बहुत सारी एक्टिविटी होने वाली है तो उसके लिए समय जाएगा, तो जो भी आपको मैसेज आ जाएगा या फिर Admit Card पर आपका समय दिया है आपको, उसके पहले आपको डेढ़ घंटा कम से कम एग्जामिनेशन सेंटर पर रिपोर्ट करना है। बुक्स, नोटबुक्स और बाकी के जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट है वो एग्जामिनेशन हॉल में पूरी तरह से बैन है, आप नहीं ले जा सकते। अगर आपने लेकर गए भी साथ में तो वहाँ पे एग्जामिनेशन हॉल में उसे नहीं रख सकते। आपको आपकी सामग्री जो है आपकी जिम्मेदारी पर रखनी होगी, जैसे कि जनरली हम करते हैं, बैग में बाहर रखते, बैग बाहर रखते और मोबाइल वगैरह बैग में रखते और बाहर रखते। तो देखिए आप उस उस प्रकार से आपको करना होगा आपकी जिम्मेदारी पर। एग्जाम देते समय किसी भी नियम का, जो भी इन्विजिलेटर आपको बताएंगे, जो भी टर्म्स एंड कंडीशन आपके एग्जामिनेशन होगी, उसका कोई भी भंग या फिर उसका नियम को तोड़ना नहीं है। और उसमें ये भी शामिल है किसी को एग्जाम देते समय मदद करना या फिर किसी की मदद लेना, तो इस स्थिति में उस CANDIDATE को डिस्क्वालीफाइड किया जा सकता है। तो ये याद रखिए, आपको दिए गए सभी नियमों का पालन करना है। जैसे कि हमने पिछले वीडियो में भी इसके बारे में बात की कि examination date, session, examination centre या फिर स्थान में बदलाव की किसी भी विनंती को मान्यता नहीं मिलेगी, कंसिडर नहीं होगी। दूसरी बात आगे मुड़ते तो सभी आवश्यक प्रयास के बाद भी हो सकता है कि सी टी सेल ने बहुत सारी प्रिकॉशन ले ली, लेकिन फिर भी कुछ समस्याओं के कारण एग्जामिनेशन में कुछ रुकावट आती है, कुछ प्रॉब्लम होता है, तो फिर इस परिस्थिति में कुछ प्रयास या फिर कुछ मेजर्स, कुछ ऐसे कुछ कदम उठाए जा सकते हैं एग्जामिनेशन बॉडी की तरफ से। उसमें फिर स्टूडेंट्स का मूवमेंट एक जगह से दूसरी जगह स्टूडेंट्स को जाना पड़ सकता है, एग्जामिनेशन में देरी हो सकती है या फिर री एग्जामिनेशन भी हो सकता है। लेकिन इस परिस्थिति में अगर कोई स्टूडेंट इसके लिए तैयार नहीं हुआ तो उसे उस प्रोसेस से रिजेक्ट किया जाएगा।
किसी भी सेंटर पर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आता है या फिर सिस्टम कम पड़ जाती है, वहाँ सौ स्टूडेंट्स अलोकेटेड है लेकिन पचासी सिस्टम अवेलेबल है, तो फिर इस परिस्थिति में एक से ज़्यादा सत्र में एग्जामिनेशन लेना पड़ता है। और अगर एक से ज़्यादा सत्र में परीक्षा आयोजित की जाती है तो उसमें जो उपयोग किए जाने वाली विभिन्न टेस्ट की जो वॉल्यूम्स होगी या बैटरियाँ होगी, उसमें जो कठिनाई स्तर में थोड़ा सा अंतर जो आएगा तो उसको समायोजित करने के लिए फिर विभिन्न सत्रों के स्कोर को समान किया जाएगा। दोस्तों अगले मुद्दे की तरफ मुड़ते हैं तो किसी भी स्वरूप में किसी भी प्रकार की एग्जामिनेशन के बारे में इंफॉर्मेशन, आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हो और उस समय आप किसी भी स्वरूप में और किसी भी प्रकार की एग्जामिनेशन की इंफॉर्मेशन एग्जाम हॉल के बाहर नहीं भेज सकते और इस स्थिति में आप कार्रवाई योग्य होंगे। अवैध तरीके से टेस्ट सेंटर में, एग्जामिनेशन सेंटर में होना भी कार्रवाई योग्य होगा। स्टूडेंट्स पर्यवेक्षक के सामने, इन्विजिलेटर के सामने एग्जामिनेशन हॉल में एग्जामिनेशन HALL TICEKT पर आपका जो Admit Card या फिर HALL TICEKT है उस पर सिग्नेचर करेंगे। HALL TICEKT या फिर Admit Card एग्जामिनेशन सेंटर में आपको सबमिट नहीं करना है, याद रखिएगा स्टूडेंट्स। उसे आपको, उस Admit Card को आपको सीईटी के भरे हुए फॉर्म के साथ आपको उससे रखना है संभाल कर, क्योंकि आपको आगे एडमिशन प्रोसेस में उसकी ज़रूरत है, उसे आपको अपलोड करना है कैप के वक्त। दिव्यांग स्टूडेंट्स को मैं बताना चाहता हूँ कि ओरिजिनल डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आप अपने साथ रखें। अगर आपको लिखने की या फिर लेखक की अनुमति मिली है तो उनका फॉर्म उनके फोटो के साथ ओरिजिनल आपके पास रखें। लॉक टेबल की सॉफ्ट कॉपी आपके सिस्टम पर होगी, हार्ड कॉपी साथ लेकर जाने की आपको अनुमति नहीं है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट को प्राधान्य देने के लिए बोला है क्योंकि एग्जामिनेशन सेंटर पर पार्किंग की फैसिलिटी नहीं होगी। चलो अगले मुद्दे की तरफ मुड़ते हैं तो पेरेंट्स को एग्जामिनेशन सेंटर पर एंट्री नहीं होगी। जिन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म में गलती की थी, जैसे कि नाम में गलती हुई थी, डेट ऑफ बर्थ गलत हुई थी, रॉन्ग फोटो अपलोड हुआ था या फिर सिग्नेचर में प्रॉब्लम था, वह स्टूडेंट्स अनकंडीशनल अंडरटेकिंग पूरा फिल करके साथ लेकर आए। ऐसे स्टूडेंट्स का रिजल्ट एडमिशन रेगुलेटिंग अथॉरिटी, जिसे एआरए भी कहा जाता है, उनके आदेश के बाद ही डिक्लेयर होगा, तो उन स्टूडेंट्स का रिजल्ट थोड़ी देर से लग सकता है। ऐसे स्टूडेंट, कौन से स्टूडेंट्स? तो अनकंडीशनल अंडरटेकिंग सबमिट करने वाले स्टूडेंट्स को कैप फॉर्म भरते समय, जब आप कैप के लिए जाओगे, कैप का फॉर्म भरोगे, तो उस समय आपको जो आपने एफिडेविट या फिर अनकंडीशनल अंडरटेकिंग सबमिट किया था उसे भी अपलोड करना होगा। किसके साथ साथ? आपके HALL TICEKT और आपके सीईटी के एप्लीकेशन के साथ साथ आपको ये एफिडेविट भी अपलोड करना है। हर एक पेपर के प्रोविजनल आंसर की आपके login में तय समय पर अवेलेबल कर की किए जाएंगे और उसके बाद फिर ग्रीवेंस की बात भी आ जाएंगी। तो कैटेगरी से बिलोंग करने वाले स्टूडेंट्स को यही हिदायत दी गई सीईटी सेल की तरफ से कि आगे आने वाले एडमिशन प्रोसेस में कास्ट वैलिडिटी की बहुत ही ज़रूरत पड़ेगी। कास्ट वैलिडिटी अगर आपके पास नहीं है नहीं है तो फिर आप उसको प्राप्त करने में जुट जाइए, क्योंकि ये बहुत ही इसेंशियल डॉक्यूमेंट है और उससे आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था, रुकते हैं यहाँ पे, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।